data analyst कितना फैसिनेटिंग सा वर्ड लगता है ना, कितना अच्छा लगता है कि क्या काम होता होगा, कैसे काम करते होंगे और क्या क्या चीज़ें होती होंगी, कैसे हम भी इस फील्ड में घुस सकते हैं, कितना ज़्यादा ग्रोथ है भैया इस फील्ड में, ये सारी चीज़ों के बारे में हम लोग आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सब कुछ आपके सामने रख दूंगा एंड आप खुद डिसाइड कर सकोगे अपने हिसाब से कि आपको इस फील्ड में जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। data analytics एक ऐसी फील्ड है बेसिकली, अगर हम ग्रोथ की बात करें या पैसों की बात करें, सबसे पहली चीज़ तो भैया पैसे सबसे ज़्यादा मतलब होता है, तो पैसों की बात करें तो सबसे पहली चीज़ तो अगर हम लोग पैसों की बात करें तो एज अ फ्रेशर अगर आप जाते हो इंडिया में, if you want to become a data analyst, you can see here the data analyst की जो सैलरी वो रेंज करती है that is from three point three point five L P A to six L P A and on an average अगर हम लोग देखें for an experienced data analyst that is eight L P A, ठीक है। अगर आपके पास एक दो साल का एक्सपीरियंस है तो आराम से आप एट एल पी ए के साथ साथ जा सकते हो, या आपके पास, और ये इन हैंड सैलरी होती है, ऐसा नहीं है कि इसमें से डिवाइड हो जाएगा, इसमें से कुछ वो कट पी एफ वगैरह कट जाएगा, ये सारी नहीं, ये इन हैंड सैलरीज होती हैं। तो उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो that is a salary is very good सबसे, और ग्रोथ बहुत अच्छी है। अगर आप इसके बारे में बात करो टॉप कंपनीज कौन सी हायर कर रही हैं, तो कंपनीज भी काफ़ी अच्छे अच्छे जो हायर करती हैं। The companies are Accenture, Amazon, Deloitte, I B M, मतलब टॉप जो कंपनीज है बेसिकली यहाँ पे देख सकते हो, K P M G is hiring, Cognizant is hiring, Capgemini is hiring, उसका Wells Fargo is hiring, Wipro is hiring, different different kind of companies are, McKinsey that is a one of the top consulting company of the world, ठीक है, तो वो हायर कर रही है। तो डेफिनेटली काफ़ी अच्छा ग्रोथ है इसमें एंड काफ़ी अच्छी जगह आपको काम करने को मिलेगा अगर आप इस फील्ड में घुसना चाहते हो। तो इस फील्ड में हम लोग ये भी देखें कि भैया आजकल क्या, क्या ग्रोथ आगे भी है क्या, तो हम लोग दो हज़ार टू थाउजेंड फोर्टीन से लेकर टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर का अगर हम लोग रेट देखें तो अबाउट नाइंटी यूएस ब्यूरो की रिपोर्ट है बेसिकली कि नाइनटीन परसेंट ग्रोथ है, ठीक है, नाइनटीन परसेंट ग्रोथ एंड कंटिन्यूसली अगर हम लोग अभी लाइव, हम लोग अभी टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में है, लाइव हम लोग देखें चार साल पाँच साल पहले इस फील्ड का नाम क्या था और आज क्या नाम है, कितना ज़्यादा ग्रो हो चुका है। पाँच साल पहले बहुत कम नाम था और धीरे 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 बढ़ते बढ़ते ये बहुत ज़्यादा फील्ड, फील्ड इवॉल्व हो चुकी है एंड अभी जो हायरिंग्स चल रही है बहुत ही भर भर के हायरिंग्स चलती हैं data analyst की, ठीक है। तो डेफिनेटली आप घुस सकते हो इसमें बिकॉज एज अ करियर ये बहुत ज़्यादा ग्रो होने वाली है आगे जाके भी and different different kind of technologies भी इसमें इंटीग्रेट होने वाली है। तो डेफिनेटली आपको लाइव जो, अ, इन डिमांड जो इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स की जो स्किल्स होती है वो आपको आनी चाहिए अगर आप इसमें घुसना चाह रहे हो। तो हर स्किल हर एक चीज़ सीखने का एक मेथड होता है कि भैया आप फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकते हो, आप एक पेड प्रोग्राम ले सकते हो, ठीक है। तो आपके ऊपर वो डिपेंड करता है, आपके सामने मैं सब कुछ रख दूंगा। द वेरी फर्स्ट थिंग, आप एक फ्री प्रोग्राम के साथ जाते हो तो द वेरी फर्स्ट थिंग आप यूट्यूब से भी सीख सकते हो, आप चीज़ों सीख सकते हो, बट आपको वहाँ पे डिस्ट्रैक्शंस मिलते हैं एंड आपको ये नहीं पता होता कि इसके बाद मेरे को क्या करना है, अगर मैं ये वाला प्रोग्राम खत्म कर दूं तो मैं अब जॉब्स के लिए कैसे जाऊं। तो ये आपको एक अपर हैंड देता है। एक पेड प्रोग्राम अगर लेते हो आप तो बेटर स्ट्रक्चर रहता है, स्ट्रक्चर्ड रहता है, ल-, मतलब ट्यूटर्स रहते हैं जो आपको लाइव सामने से आपको सारी चीज़ें, सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद आपको जॉब्स में भी हेल्प करते हैं, आपको हंड्रेड परसेंट जॉब गारंटी भी देते हैं एंड आपको टेन प्लस गारंटीड प्रोग्राम्स है जो आपको दे रहे हैं, जो कि है ग्रेट लर्निंग की तरफ से। ग्रेट लर्निंग एकेडमी लेकर आया है डेटा एनालिटिक्स का प्रोग्राम बेसिकली, जो आपको गारंटीड अपॉर्चुनिटीज दे रहे हैं। Ten guaranteed opportunity, ten job opportunities आपको देंगे, जिसमें से आप टू चूज कर सकते हो भैया कि हाँ दस में से कौन सा आपको लेना है। अदर देन दैट आपको फुल टाइम, आपके दो ऑप्शन है, फुल टाइम क्लासरूम प्रोग्राम भी है एंड आपको ऑनलाइन फॉर्मेट भी, घर पे बैठे बैठे पढ़ सकते हो आप। चार अलग अलग मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं, वहाँ पर जाके पढ़ सकते हो। मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ में आपको ये फायदा रहता है कि आप उसी माहौल में पढ़ रहे होते हो जहाँ आपको आगे जाके नौकरी कर रहे हैं, आपको बेटर अपॉर्चुनिटीज मिल सकते हैं अगर आप सामने सामने पढ़ते हो, बिकॉज आपके डाउट क्लियर हो सक हो, हो रहे हैं एकदम टाइम टू टाइम। उसके बाद आप लोगों से इंटरेक्ट कर रहे हो, आपका पर्सनल ग्रोथ बहुत ज़्यादा हो रहा है, आपका माइंड बहुत ज़्यादा ग्रो हो रहा है एंड आप उसी माहौल में रह के पढ़ रहे हो तो आपको काफ़ी चीज़ें सीखने को भी मिल रही है, ठीक है। तो वो आपको बेटर एडवांटेज रहता है। उसके बाद चार मंथ्स का आपका प्रोग्राम होने वाला है बेसिकली, चार महीने में, मात्र चार महीने में आप data analyst बन जाते हो। अदर देन दैट यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हो, जैसे आप कंप्लीट करते हो प्रोग्राम, आप you can download the brochure, यही एप्लीकेशन का बटन है, यहाँ पे टैप करोगे आपके सामने सब कुछ दे दिया जाएगा। अदर देन दैट यहाँ पे हम लोग थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। जो सैलरी रेंज होने वाला है that will be from three to nine, three to six L P A and the highest C T C that they have given of the nine L P and data analytics basically that is a very good salary definitely. आजकल आप अगर खुद ढूंढने जाओगे एज अ फ्रेशर आपको नहीं मिलने वाली है सैलरी, ठीक है। Other than that twenty seven hundred plus जो मैंने टॉप कंपनीज दिखाई थी आपको, उनमें से सारी कंपनीज यहाँ पे लिस्टेड है जो हायर कर रही है। यहाँ पे देख रहे हो ना, सारी कंपनीज लिस्टेड है, अमेजॉन है, गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, फ्लिपकार्ट है, उसके बाद फिर कैपजेमिनी भी है, उसके बाद कॉग्निजेंट भी है। These kind of companies are hiring directly from this particular. तो आपको एक बेटर एडवांटेज है कि भैया आपको प्रोग्राम खत्म करने के बाद ये नहीं सोचने की जरूरत है मेरे को जॉब कहाँ लगेगी, आप डायरेक्टली जॉब्स में भी अप्लाई कर रहे होगे, डायरेक्टली वो लोग करवा रहे होंगे, आपकी, आपकी हेल्प होगी वहां से, ठीक है, डेफिनेटली। तो यहाँ पे आपको रिसेंट जो ग्रेजुएट्स अप्लाई कर सकते हैं, एज सच कोई मैटर नहीं करता है कि आप किस बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो। आप एक इंजीनियरिंग बैकग्राउंड से, आप एक non engineering non tech background से तभी भी अप्लाई कर सकते हो, कोई कोडिंग एक्सपीरियंस नहीं चाहिए पहले से। अदर देन दैट आप अपने लास्ट सेमेस्टर में तुरंत अप्लाई कर सकते हैं, एज अ फ्रेशर भी अप्लाई कर सकते हो। आपके पास अभी रिसेंट पास आउट हुए ना, twenty one, twenty two, twenty three, ये सारे पास आउट्स अप्लाई कर सकते हैं डायरेक्टली, कोई भी इश्यूज उसमें नहीं होने वाले हैं। आप क्या क्या चीज़ें सीखने वाले हो, द वेरी फर्स्ट थिंग आपको डिटेल वो चीज़ें देखनी है। तो सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पे डाउनलोड पर टैप करना है, यहाँ पे सारी चीज़ें डाल देनी है, ठीक है। जस्ट फॉर एन एग्जाम्पल मैं यहाँ पे चीज़ें डाल देता हूँ, जस्ट फॉर एग्जाम्पल मैं डमी चीज़ें डाल रहा हूँ ताकि आगे जाके लाइक थोड़ा सा आपको यहाँ पे मैंने यूजी डिग्री अपनी डालनी है, ठीक है। तो मैंने बी बी टेक चूज़ कर ली, उसके बाद ट्वेंटी वन प्रोग्राम मैंने चूज़ किया, उसके बाद फिर मेरा क्लासरूम मैं प्रोग्राम करना चाह रहा हूँ बैंगलोर। सबमिट करने के बाद आपको डायरेक्टली सामने आ जाएगा, यू हैव टू मतलब आप स्कॉलरशिप टेस्ट के लिए एकदम एलिजिबल हो। सबसे पहली चीज़ तो स्कॉलरशिप टेस्ट जो होता है बेसिकली, जिसमें आपको पाँच हज़ार रुपये तक का डिस्काउंट मिलने वाला है, उनके टोटल प्रोग्राम का फी है जो है उस फाइव थाउजेंड का इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा। जस्ट आपने दस क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन होते हैं, पंद्रह मिनट मिलते हैं, पंद्रह में से दस क्वेश्चन भी सही कर दिए तो आपको मिल जाते हैं, एट्टी सिक्सटी परसेंट से ऊपर होना चाहिए बस, ठीक है। यहाँ पे देखो मैंने टेस्ट ले लिया, अब यहाँ पे टैप करके I can directly go to the program page, you have to give the pay, मतलब टेस्ट आपको देना पड़ेगा। That is the first step, आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको स्कॉलरशिप चाहिए पाँच हज़ार रुपये की, तुरंत आपको टेस्ट देना है, इंस्टेंट टेस्ट है बेसिकली, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे आप देख सकते हो एंड विराट कोहली इनके ब्रांड एम्बेसडर है बेसिकली, तो आप देख सकते हो यहाँ पे वो आप लाइक आपको वो डाउट लेने की जरूरत नहीं है भैया कि क्या सही है सारी चीज़ें, प्रोग्राम सही कि नहीं। एकदम ब्रांड एम्बेसडर है भैया विराट कोहली, डेफिनेटली ट्रस्ट कर सकते हो इस कंपनी पे। अदर देन दैट यहाँ पे डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो that is what is the curriculum. Curriculum के बारे में हम लोग डिटेल में देखना चाहें तो very first thing that is you will be learning about basic Excel. उसके सीक्वल प्रोग्रामिंग के बारे में आप सीखने वाले हो, जो भी कमांड्स वगैरह होते हैं, डीएमएल स्टेटमेंट्स होते हैं, इंटीग्रिटी होती है, कॉन्स्टेंट नॉर्मलाइजेशन, ये सारे बारे चीज़ों के बारे में सीखोगे। पाइथन प्रोग्रामिंग सीखोगे जिसमें पांडास, विजुअलाइजेशन, उसके बाद एक्सप्लो कैसे हम क्या नाम डेटा एनालिसिस कर सकते हैं, इंट्रोडक्शन टू मशीन लर्निंग, उसके बाद विजुअलाइजेशन टूल भी आपको आना चाहिए अगर आप data analyst की तरह जा रहे हो, डेफिनेटली वो सारी चीज़ें भी सिखाई जाती हैं। तो आप उसके बाद आपको ऐसा नहीं कि भैया बस सिखाया जाएगा, प्रैक्टिकली भी आपको चीज़ें कराई जाती हैं, एप्लीकेशन बेस्ड लर्निंग होती है, तो आपको प्रोजेक्ट्स भी पढ़ाए जाते हैं जो आपके कैपस्टोन प्रोजेक्ट्स होते हैं, लाइव प्रोजेक्ट्स आपको कराए जाते हैं। एंड अदर देन दैट आप बहुत ढेर सारे लोग हैं जो यहाँ पे वीडियो टेस्टिमोनियल जो आप देख के डेफिनेटली आप यहाँ पे जा सकते हो। डेफिनेटली अभी जाके आपको अप्लाई करना चाहिए अगर आपको data analyst में थोड़ा भी इंटरेस्ट है एंड आप डायरेक्टली चार महीने के अंदर data analyst बनना चाहते हो, टाइम नहीं है, तो डेफिनेटली इस प्रोग्राम को आप कंसिडर कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में अप्लाई करने का लिंक दे दिया है, डायरेक्ट वहां जाके अप्लाई कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।